गैस जलाने की विजरत नहीं पड़ेगी इस मिठाई को बनाने के लिए एकदम लाशनेट दिवाली स्पेशल स्वीट की रेस्पी सेयर कर रही हूँ जो कि आप देख सकते हैं बिलकुल मार्केट की जैसी लग रही है देखने में और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वाधि रेसिपी है तो सबसे पहले एक कप डेसिकेटेड कोकुनेट ले रही हूँ जिसे की नारियल का बुरादा भी बोलते हैं और यह आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से एवलेबल हो जाएगा और साथी आड़ करेंगे आधा कप मिल्क पाउडर कोई साभी मिल्क पाउडर यहाँ पर ले सकते हैं और आधा कप से भी कम चीनी यहाँ पर एड़ करेंगे मतलब मैंने यहाँ पर वन बाद थर्ड कप के करीब ही चीनी एड़ किया है साथी दो हरी लाएजी और सारी चीजों को एक पर क्या करेंगे ना मिकसर में चला लेंगे ताकि चीनी और जो डेसि से नीकाल लेंगे बॉल में और आभ मैं इसमें एड़ करी हूँ दो ड्रॉप श्ट्रॉबरी एसमस यह ऑप्स नल है अगर आपके पास हो तो एड़ कर सकते हैं या फिर इसके भी कर सकते हैं इसे एक अच्छा सा पिंक कलर भी आ जाएगा और अब मैं इसमें डूद तो जो भी है मिस्रे नीसे लगा करके तैयार करना एक दम एक दो चमची दूद का मैंने यहां पर इस्तमाल किया नापा तो नहीं था लेकिन दो टेबली स्कून के करीब लगा होगा अब मैं यहां पर ले रही हूं ड्राइफ रूट्स ड्राइफ रूट्स अपने यहां पर ले सकते हैं इससे मैं श्टफिंग बना रही हूं और साथी मैं यहां आड़ कर दिया दो चमच मगज के बीज और यहां पर जो ड्राइफ रूट्स है ना उससे मैं मिक्स कर ले रही हूं एक बार और यह ना कप में अगर आप देखेंगे ना तो वन बार थर्ट क के करीब होगा और जो हमने पहले कोकनट वाला डो लगा करके तयार किया था ना उससे मैं एक दो चमच डो इस ड्राइफ रूट्स में एड़ कर रही हूं ताकि इसमें भी अच्छी सी बाइंडिंग आ जाए और यह देखने में और भी ज्यादा सुन्दर लगे तो इसे न है खाने में तो आप ट्राइ करके देखिएगा आपको बहुत जादा पसंद आएगा तो यह ड्राइफ रूट वाला भी डोमें लगा करके साइड में रख दिया है अब महिया पर ले रही हूं और डी इकोवेक यह 100% इको फ्रैंडली है अगर आपके पास यह नहीं हो ना तो आप किसी प्लेट के ऊपर भी इसे कर सकते हैं अब हम क्या करेंगे इसे रोल करेंगे मतलब बेलेंगे तो इसके ऊपर भी मैं यहाँ पर एक और एकोवेक लगा रही हूं ताकि बेलन में यह बिलकुल ना चिपके और इसे ना हमें rectangle shape में बेल करके तयार करना है ना जादा पतला रखना है तो इकवल ही बेलिएगा और कोसिस कीजिएगा ना square rectangle में ही इसे बेलने की ताकि जो मिठाई बनाएंगे ना उसमें shape बहुत ही बढ़िया आएगा तो यहाँ पर तो मैंने try किया है rectangle बेलने का लेकिन मुझे फिर भी लग रहा है तो मैं यहाँ पर side स इसे बेल लिया है और इसे मैंने थोड़ा सा लेवल भी कर दिया है अब हम क्या करेंगे ना इसे रखेंगे साइक में और जो हमने dry fruit वाली मतलब मिसरन बना के रखी ती ना उसे अब हम क्या करेंगे लंबा करेंगे मतलब इसे आपको basically roll करना है जिसे कि हम पहले वाले मिसरन में श्टफ करेंगे तो अब देख सकते हैं हाथ से यह थोड़ा थोड़ा से इसे प्रेस करिएगा और square का सेप दे देज़ेगा बहुत ही आराम से यह हो जाता है और अब क्या करेंगे इसे center में रख देंगे और कोशिस कीजिएगा ना कि पट्टी के size का ही stuffing बनाने की ताक आप चाहें तो इसे circle भी बना सकते हैं लेकिन मैं यहाँ पर square का shape दे रही हूँ बेलन की help से मैं इसे चारो side equal कर रही हूँ ताकि अच्छा square बन करके तयार हो जाए अब क्या करेंगे इसे tightly butter paper से roll कर देंगे और यह जो sweet है ना almost बन करके तयार हो गई है लेकिन cut करने से पहल नहीं पड़ती है अब मैं यहाँ पर लगा रही हूं silver work जो की optional है आप चाहें तो लगा भी सकते हैं या फिर skip भी कर सकते हैं या फिर इसकी जगह पे आप बारिक बारिक पिस्ता चौप कर लें उसके ऊपर इसे आप रोल कर दें उससे भी यह देखने बहुत सुंदर लगत में भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिश्ट तो अब हम क्या करेंगे ना इसे हाफ इंची की थिकनेस में इसे कट कर लेंगे और आप देख सकते हैं कितने अच्छे स्मूध तरीके से यह कट रहे हैं क्योंकि हमने इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दिया था ना पैमानों को सर्व करने में भी अच्छा लगता है लगता ही नहीं कि अपने घर में बना करके तैयार किया है खाने में इसका स्वाध एकदम अल्टिमेट आता है तो आप इसे जरूर से ट्राई कीज़ेगा इस दिवाली और आपने देखा ही कोई भी मेहनत नहीं है और नही कोई फेल वाली रेसीपी है बस आपको ध्यान रखना है ना दूद्ध थोड़ा-thोड़ा करके अड़ करना है क्योंकि ये ना बहुत ही जल्दी से सॉफट पढ़ जाता है तो इसका आपको ध्यान रखना है तो कैसी लगी आप लोगों को ये नो गैस वाली रेसिपी मुझे कमेंट करके जरूर से बताईएगा और अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजेगा और ज्यादा से ज्यादा सेर कीजेगा हैपी दिपावली और हैपी धनतेरस बाबाई टेक केर